प्यारे साथियों, आज के इस सेशन में जानेंगे ए लेवल का एग्ज़ाम फॉर्म कैसे लॉक करते हैं, आपको पहली बार में ए लेवल के कौन-कौन से पेपर के एग्ज़ाम देने चाहिए, ए लेवल के एग्ज़ाम पैटर्न क्या है और ए लेवल की आप तैयारी कैसे कर सकते हो। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं। पेपर को लॉक करने के लिए सबसे पहले तो आप लोगों को इस पोर्टल पे लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा कोर्सेस, then जाना है माई कोर्सेस में और इसके बाद में लेना है व्यू डिटेल। तो ऑप्शन दिखाई देगा आपको अप्लाई ऑनलाइन फॉर एग्ज़ाम। जो भी पेपर आप लोगों ने पास कर लिए होंगे, अगर आपने ओ लेवल से ए लेवल में ट्रांसफ़र किया है तो आपको यहाँ पर A one, A two, A three, A four, P R one और प्रोजेक्ट टू इनमें दिखाई देगा एग्जेम्प्टेड, यानी कि ये आपको नहीं देने हैं, ठीक है। तो सिंपली दिखाई देगा अप्लाई ऑनलाइन फॉर एग्ज़ाम, इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा, ए लेवल के जो एग्ज़ाम हैं वो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में होते हैं और ये आप लोगों का डिफ़ॉल्ट रूप से सेलेक्ट रहेगा और जो ये ऑप्शन से ये रहेंगे डिसेबल्ड, यानी कि इसको आप चेंज नहीं कर सकते हो क्योंकि ये इंग्लिश लैंग्वेज में ही होता है। Then जो भी आपके पेपर रिमेनिंग है वो आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देंगे। जैसा कि हमने एक फ्रेश प्रोफाइल को लॉगिन किया है तो यहाँ पर ए फाइव से ए टेन तक की सारे पेपर्स दिखाई दे रहे हैं। जो आप लोगों के एग्जाम्स हैं ए लेवल के, ये वाले ए फाइव से ए टेन तक ये ऑफलाइन होंगे, ठीक है, जिसमें आप लोगों को एक दिया जाएगा क्वेश्चन पेपर और एक दी जाएगी बुकलेट और एक दी जाएगी एम आर सीट, ठीक है। तो सिंपली क्या रहेगा, तो चाहे वो आपका ए फाइव हो, ए सिक्स हो, ए सेवन हो, ए एट हो, ए नाइन हो या फिर ए टेन हो, इन सभी का पैटर्न जो रहने वाला है वो रहने वाला है कुछ इस प्रकार से। प्रत्येक पेपर रहेगा हंड्रेड मार्क्स का, जो कि दो पार्ट में रहेगा, पार्ट ए और पार्ट बी। जो पार्ट ए रहे, रहेगा वो रहेगा फोर्टी मार्क्स का, पार्ट बी रहेगा सिक्सटी मार्क्स का। जो पार्ट ए है वो रहेगा ऑब्जेक्टिव, जो पार्ट बी है वो रहेगा सब्जेक्टिव। पार्ट ए जो कि ऑब्जेक्टिव है इसमें total ten true false, ten MCQ, ten matching, ten fill in the blanks ये रहेंगे। इनके जो आंसर्स हैं वो आप लोगों को एम आर पे टिक करने हैं। वहीं जो ऑप्शन बी है, पार्ट बी है, ये रहेगा सिक्सटी मार्क्स का, जो कि रहेगा सब्जेक्टिव, जिसमें आप लोगों के टोटल फाइव क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें से आप लोगों को फोर क्वेश्चंस करने होंगे, जिनके आंसर आप लोगों को बुकलेट में लिखने होंगे, जिसमें आप लोगों के ए फोर साइज के बिल्कुल ब्लैंक पेपर होते हैं, जिसमें आप लोगों को लाइनिंग नहीं दिखाई देगी। सिंपली आप लोगों को अपनी हिसाब से लिखना होगा सीधा सीधा। तो ये आप लोगों का एग्ज़ाम पैटर्न होने वाला है और हंड्रेड में से आपको कम से कम फिफ्टी मार्क्स लेके आने होंगे। जो पार्ट ए है इसमें कम से कम आप लोगों के फोर्टी में से ट्वेंटी होने चाहिए, तभी जो पार्ट बी है उसकी कॉपी चेक की जाएगी। तो ये आप लोगों का था एग्ज़ाम पैटर्न। ए फाइव और ए सिक्स का एग्ज़ाम होने वाला है फिफ्थ अगस्त को, ए सेवन और ए एट का एग्ज़ाम होने वाला है फोर अगस्त को, ए नाइन और ए टेन का एग्ज़ाम होने वाला है थर्ड अगस्त को। अब ध्यान दीजिएगा, आइए समझते हैं कि आपको सबसे पहले पेपर लॉक कैसे करने हैं। और ध्यान दीजिएगा, A five, A six, A seven, A eight ये आप लोगों को देने ही देने हैं, ठीक है, यानी कि आपको ये पेपर देने ही पड़ेंगे, भले ही आप इस बार एक दीजिए अगली बार में बाकी दे दीजिए, तो ये तो आपको देने होंगे। लेकिन जो ये आपका ए नाइन वाला है, इनमें से कोई एक लेना है और इनमें से आपको कोई एक एग्ज़ाम देना है, ठीक है। तो एक इससे, एक इससे और ये चारों, तो कितने हो जाएंगे टोटल? टोटल आप लोगों को छः पेपर देने होंगे। अब ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए आपने सेलेक्ट किया कि भैया मुझे देना है A nine point two R five का, तो अगर आपने इसको टिक किया है तो आपको टू वाला ही यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, यानी कि ए टेन पॉइंट टू। अगर आपने यहाँ पर लिया है नाइन पॉइंट थ्री तो यहाँ पर भी आपको लेना पड़ेगा टेन पॉइंट थ्री, यानी कि जो यहाँ पर है वही आपको यहाँ पर लेना पड़ेगा। अगर आपने यहाँ पर नाइन पॉइंट वन लिया है तो यहाँ पर टेन पॉइंट वन लेना पड़ेगा। इनमें से कोई एक लेना है और इनमें से कोई एक लेना है। मान लीजिए आपकी इच्छा है कि सर मुझे इस बार देने हैं चार पेपर, तो कौन-कौन से पेपर देने चाहिए? देखिए, अगर आपने चार पेपर देने का मन बनाया है तो आपको मैं रिकमेंड करता हूं कि साथ में आप लोग प्रैक्टिकल को भी लॉक कर दीजिएगा। तो अगर आपको चार पेपर देने हैं या फिर आपको तीन पेपर देने हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अगर आपको तीन पेपर देने हैं या फिर चार पेपर देने हैं तो आपको साथ में प्रैक्टिकल जरूर देना चाहिए। तो आपको A five, A six, A seven और प्रैक्टिकल को लॉक करना है। अगर चार पेपर देने हैं तो ए एट को भी लॉक कर दीजिए और साथ में प्रैक्टिकल को भी लॉक कर दीजिए, ठीक है। तो ये आप लोगों का कॉम्बिनेशन होने वाला है। अगर आपको कोई दो पेपर देने हैं तो आपको देना चाहिए 9.1 और 10.1 में से एक एक। अच्छा, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आपको तीन पेपर देने हैं तो और आपने ए फाइव, ए सिक्स और ए सेवन को लॉक किया, साथ में प्रैक्टिकल को लॉक किया, तो जो आपने ए फाइव, ए सिक्स और ए सेवन में पढ़ा है यही तीनों बुक से क्वेश्चन आप लोगों के प्रैक्टिकल में आते हैं, ठीक है।
अगर आपको दो पेपर देने हैं तो आप 9.1, 9 और 10 में से कोई एक ले लीजिए, क्योंकि यहाँ से आपके प्रैक्टिकल में क्वेश्चन नहीं आते हैं। तो इस बार जब आप लोग अगली बार इन इन पेपर को लॉक करिएगा तो साथ में प्रैक्टिकल को भी लॉक कर दीजिएगा। तो मैंने आपको बता दिया है, अगर आपको सारे पेपर देने हैं तो कोई बात ही नहीं है, सारे पेपर लॉक कर दीजिए और प्रैक्टिकल को लॉक कर दीजिए। अगर आपको तीन पेपर देने हैं तो आपको ए फाइव, ए सिक्स और ए सेवन साथ में प्रैक्टिकल को लॉक करना चाहिए। अगर आपको चार पेपर देने हैं तो A five, A six, A seven, A eight और साथ में प्रैक्टिकल को लॉक करना चाहिए। जो प्रैक्टिकल है इसकी फ़ीस आप लोगों की होती है पाँच सौ रुपये और जो पेपर आप लोगों के हैं इसकी फ़ीस होती है सात सौ पचास रुपये। तो जो भी पेपर आप लोगों को लॉक करने हैं उनको आप लॉक कर लीजिए, चेक कर लीजिए और जो भी आपका अमाउंट बन रहा होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। और ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश में सिर्फ और सिर्फ ए लेवल के दो सेंटर हैं, एक तो आप लोगों का गोरखपुर है और दूसरा लखनऊ है। तो अगर आप लोग लखनऊ के आसपास हैं तो ये मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आपको लखनऊ सेलेक्ट करना चाहिए फर्स्ट प्रायोरिटी में, क्योंकि जो लखनऊ का सेंटर, जो वहाँ की फैकल्टी है काफ़ी अच्छी है, अच्छे से कोऑपरेट करेगी आप लोगों के साथ में। तो यहाँ से आप लोगों को लेना है एग्ज़ाम सेंटर, इसको आप यहाँ से चेक कर दीजिए और प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद फीस को पे कर दीजिए और आपके पेपर लॉक हो जाएंगे। जो इसका स्टेटस है वो आपकी प्रोफाइल पे दिखाई देगा। अगर आप लोगों को ए लेवल का बैच ज्वाइन करना है तो आप यहाँ पर आकर ए लेवल का बैच ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ से आप लोग ए लेवल की जो डेमो Classes उनको भी चेकआउट कर सकते हो। आपके पास कोई डाउट है तो उसे आप कमेंट आउट कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, thank you. एक बात और कि अगर आप लोगों ने ए लेवल नहीं किया है, यानी कि अभी आपने ओ लेवल कंप्लीट किया है और अभी आपको ए लेवल में शिफ्ट करना है, तो ये सारे जो प्रॉब्लम्स हैं उनको मैंने एक जगह पे पिन कर दिया है। सिंपली आपको इस लिंक को ओपन करना है और यहीं पे आप लोगों को ए लेवल के बारे में इंफॉर्मेशन, ओ लेवल को ए लेवल में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं, अपग्रेड करते हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी। जय हिंद, वंदे मातरम, thank you.